तो फ्रेंड्स, बहुत दिन से मुझे व्हाट्सएप कॉल्स एंड टेक्स्ट आ रहे हैं कि सर मैं stock market में अपना एक करियर बनाना चाहता हूँ एंड मुझे समझ नहीं आ रहा है कि किन स्टेप्स को फॉलो करूँ, मेरा फर्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए जिससे कि मैं एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन पाऊँ। बिकॉज देखिए, एज ए बिगिनर सबके मन में सवाल रहता है कि सर मुझे trading करना है, मुझे stock market में करियर बनाना है, लेकिन समझ नहीं आ रहा है कि फर्स्ट स्टेप क्या हो। ये नॉर्मल सा नर्वसनेस, ये प्रॉब्लम, ये नॉर्मल है। अब देखिए नॉर्मल क्यों? बिकॉज फैमिली बोलती है stock market से दूर रहो। आपके फ्रेंड्स लोग कहते हैं कि अरे मैं तो प्रॉफिट कर रहा हूँ, मुझे तो लग रहा है भाई मैं तो इसमें अच्छा करियर बना रहा हूँ। आप कहीं ना कहीं यूट्यूब पे देख रहे हो कि कुछ लोग करोड़ों का प्रॉफिट कर रहे हैं, one C R two C R profit कर रहे हैं एंड कुछ लोग लैक्स में भी प्रॉफिट्स कर रहे हैं। एंड अगेन आप अगर बात करोगे मूवीज़ की, तो मूवीज़ में दिखाया जा रहा है कि हीरो जो होता है वो जाता है stock market में इन्वेस्ट करता है, उसके पैसे चले जाते हैं, मतलब निगेटिव पॉजिटिव दोनों दिखाया जा रहा है। तो इस सिचुएशन में थोड़ा नर्वस होना या थोड़ा कन्फ्यूज़न हो जा लाजमी है। तो बिल्कुल टेंशन नहीं है, ऐसा मत सोचिए केवल आपके मन में ये क्वेश्चन आ रहा है कि कैसे स्टेप्स को हम start करें। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आप वीडियो ये देख रहे हो, इसका साफ सा मतलब है आप trading में या stock market में एक करियर बनाना चाहते हो। इसका सिंपल सा फंडा है कि आपको कुछ ऐसे स्टेप्स चाहिए, कुछ ऐसी गाइडेंस चाहिए जिससे कि आप एक अच्छे तरीके से, एक बेस्ट वे में, एक कम टाइम में प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सको एंड कहीं ना कहीं उससे एक रेगुलर इनकम निकाल सको। सिंपल सी बात है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं कुछ स्टेप्स लेकर आया हूँ, मैं कुछ आपके लिए गाइडेंस लेकर आया हूँ। तो फ्रेंड्स मैं गाइडेंस क्यों लेकर आया हूँ? बिकॉज शुरू से हम लोगों को आदत होती है कि हमें कोई गाइड करे। लाइक स्कूल में हमें टीचर गाइड कर रहे हैं, उसके बाद हम लोग ट्यूशन जाते थे वहाँ हमें सर गाइड करते थे, ट्वेल्थ में भी गाइडेंस मिली, कोचिंग में अगर आप जाते हो वहाँ भी गाइडेंस मिलती है, ऑफिस में जाते हो तो आपके सीनियर मैनेजर आपको गाइड करते हैं। तो हर जगह आप गाइडेंस में किसी वे को किए हो। और यहाँ stock market में आप अपनी फैमिली को भी नहीं बता पाते हो एंड आपको करियर भी बनाना है, तो थोड़ी सी गाइडेंस इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स देखिए, आ, मैं जो जो स्टेप्स बताऊंगा सिंपली आपको उन स्टेप्स को फॉलो करना है, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए, आ, इस वीडियो को वो लोग भी देख रहे होंगे जो लोग अपनी trading जर्नी दो महीने पहले, तीन महीने पहले, हो सकता है इनफैक्ट पाँच या छः महीने पहले start कर चुके हैं। कुछ लोग लॉसेस खा चुके हैं लेकिन उनके अभी छोटे लॉसेस हैं और कुछ लोग तो एकदम फ्रेश होंगे, ठीक है। तो अगर आप लोग किस स्टेज में, एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप कब से trading start किए हैं, कितने ओवरऑल लॉस या प्रॉफिट आपका हो चुका है। इससे मुझे कहीं ना कहीं आइडिया लगेगा कि मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पे प्लान करूं। ओके, तो this is the big big help from your side. तो ये सबसे बड़ा हेल्प है आपका। कमेंट करके इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर से दीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे सिंपल बात होती है ना, बहुत लोग जो trading जर्नी start करते हैं वो किसी के स्क्रीनशॉट से start करते हैं, वो ऐसे स्क्रॉल कर रहे हैं, उन्होंने देखा यार तो वन सी आर का प्रॉफिट कर रहे हैं, ये कैसे, ये है क्या एक्चुअली में, ये तो दस लाख का प्रॉफिट कर रहे हैं और लोग भी बता रहे हैं। अब यहाँ पे थोड़ा क्या होता है ना, दिमाग में जाते हैं stock market का। दूसरी पॉइंट, बहुत लोग कहते हैं ना कि stock market का एज ए पैशन, ऐसा ये होता है ना कि अगर आप stock market में प्रॉफिट करते हो तो आप एक मतलब हीरो टाइप हो, रियल वर्ल्ड में हीरो हो, और लोग उस हीरोपंती को दिखाने के चक्कर में बोलते हैं आप लोगों से कि भाई मैंने तो दो हज़ार का प्रॉफिट किया भाई एक मिनट में, मैंने भाई दस हज़ार छाप दिए। अब आपके दिमाग में आता है यार मैं महीने का पचास हज़ार सोच रहा हूँ कि सैलरी लूँगा और ये बंदा एक दिन में दस हज़ार कमा रहा है, तो कुछ तो बात है, मैं भी वो कर सकता हूँ। अब आपके दिमाग में ये थॉट भी आ रहा है। तीसरा पॉइंट क्या होता है कि कहीं ना कहीं आप लोग किसी से सुनते हो कि भाई उसने ये कार ले ली, उसने वो कार ले ली, क्यों? क्योंकि वो stock market करता है। अब इन सब चीज़ों को देख के सुन के कहीं ना कहीं आप भी आ जाते हो, बिना किसी माइंडसेट, बिना किसी गाइडेंस, बिना किसी प्रॉपर मैनेजमेंट, आप बस trading में आ गए। आपने demat account खोला, आपने बस पैसे ऐड किए, बस ले ही लिया ट्रेड। किसी ने बोला कि सी लो प्रॉफिट होगा, किसी ने बोला पुट लो, किसी ने बोला ये स्टॉक लो, किसी ने बोला ये स्टॉक लो, आपने ले लिया। अब क्या होता है ना, मार्केट का रूल है 90% चांस आपका फर्स्ट ट्रेड प्रॉफिट में जाता है। आप सभी लोग बताइएगा कि आपका फर्स्ट ट्रेड लॉस में था या प्रॉफिट में था। मेरा तो प्रॉफिट में था फर्स्ट ट्रेड, जब मैंने स्टार्ट किया था सब जर्नी। तो, तो आपका बताइए आपका क्या रहा था? Because ना फर्स्ट ट्रेड प्रॉफिट होगा, आपके दिमाग में लगा अरे यार मेरा तो फर्स्ट ट्रेड प्रॉफिट हो गया, अरे तो बहुत सिंपल सा है यार, यहाँ लेना है यहाँ भेज देना है, बढ़िया है यार। अब ना फर्स्ट ट्रेड प्रॉफिट हुआ, दूसरा ट्रेड तीसरा ट्रेड लॉस होते जाता है होते जाता है, एक अच्छा खासा लॉस हो जाता है। फिर लगता है बस ये लॉस रिकवर हो जाए, ये गैम्बलिंग है, मैं इसको नहीं करूँगा, और वो कभी होता नहीं है। वो चीज़ें बढ़ती जाती हैं बढ़ती जाती हैं अगर आप बिना लर्न किए हुए इस प्रोसेस को इंक्रीज़ करोगे तो। तो सिंपल सा है, मैं गाइडेंस देने वाला हूँ, तो आप लोग वीडियो को एकदम फोकस वे से देखिएगा। मेरा सेशन है कॉपी एंड पेन ले लीजिए, जो जो पॉइंट्स बताऊंगा उसको आप एक बार नोट कर लीजिएगा, because note करने से ना आपके सबकॉन्शियस माइंड में वो चीज़ें बैठ जाएंगी and you just follow this steps and I guaranteed you will be a profitable trader. Okay, तो पहला स्टेप क्या होता है, हमें माइंडसेट बनाना चाहिए। तो देखिए, आप हमेशा आपने देखा होगा, आप काम करने से पहले सोचते हो ये काम किया जाए या नहीं किया जाए, ठीक है। तो माइंडसेट इंपॉर्टेंट है, ठीक। अब माइंडसेट आपका क्या होना चाहिए कि जो चीज़ मैं करने आ रहा हूँ ये गैम्बलिंग नहीं है, यहाँ मुझे केवल, अ, कहीं भी बाई सेल नहीं करना है, this is not a gambling, this is the actual skill, ये एक स्किल है, तो यहाँ मैं गैम्बलिंग नहीं करूँगा। दूसरा, कभी भी ये सोच के मत आइएगा कि मेरे पास दस लाख रुपए, अ, किसी ने मुझे दस लाख रुपए दे दिए, चाहे बीस लाख रुपए दे दिए, मैं इससे trading करता हूँ, अ, एक दो लाख रुपए रिटर्न बनाऊंगा, उसके बीस लाख दे दूंगा, एक दो लाख अपने पास रख लूँगा। That is not good, because market starting में प्रॉफिट नहीं देता है, मैं हमेशा बोलता हूँ। तो ये दूसरा थॉट रखिए कि शॉर्ट टर्म प्रॉफिट सोच के मत आइएगा। तीसरी चीज़, अगर आप trading start करना चाहते हो तो आप कभी भी टिप एंड एडवाइज़र्स पे भरोसा मत करिएगा। बहुत लोगों ने लॉस किया होगा टिप एंड एडवाइज़र से, मैं गारंटीड बताता हूँ, क्योंकि मुझे बहुत से कॉल्स आते हैं। एक बार आप भी बताइएगा क्या आपने टिप एंड एडवाइज़र से लॉस किए हैं या नहीं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। इससे क्या होगा ना, जो बिगिनर्स लोग उनको हेल्प मिलेगी, तो आप लोग बताएंगे तो कहीं ना कहीं ये उनको हेल्प करने वाली है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को पहले माइंड से निकाल दीजिएगा। अब इंपॉर्टेंट बात क्या है ना, ये, ये एक स्किल है, this is a skill, ठीक है। इसको आपको स्किल की तरह लेना है। ऐसा नहीं है कि आप लाइक जिसको सिंगिंग में इंटरेस्ट होता है वो क्या करता है, वो ये करता है कि स्कूल जाता है, शाम को आता है, आ, मस्त गिटार बजाता है, गाना गाता है, अपनी हैबिट अपने स्किल पे वो वर्क करता है, उस पर टाइम देता है, ठीक है। अब स्किल क्या होता है ना, बहुत लोग बिना कुछ सोचे समझे अपना बिजनेस स्टडी सब कुछ छोड़ छाड़ के आ जाते हैं trading में।
तो ये फेयर नहीं है, आपको पहले स्किल को डेवलप करना है। अगर आपको लगे कि आप ये बन सकते हो देन आओ। आपने छोटे से आज तक बहुत सारी चीज़ें सोचोगे बनने के लिए, लेकिन एट द एंड जो यहाँ पे हो वो चीज़ शायद ही आपने सोचा होगा। बहुत कम लोग हों जो सोचते हो बनते हैं। तो पहले आप स्किल पे वर्क करो, जब स्किल बेटर हो जाए, साल भर का छः महीने का एक्सपीरियंस आ जाए, आपको लगे, then you will quit your job and come to the trading. Okay, तो देखिए फर्स्ट चीज़ क्या है, आपको इसको ना पार्ट टाइम करना है। अगर आप बिगिनर हो तो आप अपना वर्क करें, स्टूडेंट तो पढ़ाई करो, साथ में तीन घंटे चार घंटे टाइम निकालिए, देन आप इस पे आइए एंड इस पर शाम को टाइम दीजिए, ठीक है। मैं वो भी बताऊंगा कैसे टाइम देना है, क्या करना है, स्किल्स को कैसे बिल्ड करना है। ओके, लाइक आप गिटार बजाते हो, फुटबॉल खेलते हो, तो ऐसा नहीं आप सब छोड़ के फुटबॉल ही खेलते हो, साथ साथ आप स्टडी भी करते हो, ठीक है। तो इसको आप स्किल की तरह मानो, दिस इज़ इंपॉर्टेंट. अब सेकेंड पॉइंट क्या होता है, trading करने के लिए आपके पास एक डीमेट अकाउंट होना चाहिए, this is very very important. अब देखिए सर कहेंगे, अब बहुत लोग कहेंगे सर ये तो पता है, आप ये क्यों बता रहे हो। अब ये, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ ना क्योंकि बहुत सारे डीमेट अकाउंट ऐसे होते हैं ना जो कि आपको पता भी नहीं होता है। आप केवल प्रॉफिट करते हो दो सौ का, वो लोग चार्जेस डबल ट्रिपल लेते हैं, आपको पता भी नहीं चला और आपकी कैपिटल धीरे धीरे कम हो रही है, ठीक है। And this is very very bad. Trading का पहला रूल होता है अपनी कैपिटल को प्रिजर्व करिए, कैपिटल बचा के रखिए। देखिए अब जैसे आप क्रिकेट खेलते हो, ठीक है, तो क्रिकेट का सिंपल सा फंड है, पहले आप विकेट बचा के रखो, विकेट रहेंगे तो ही आप पचास ओवर खेलोगे, दस ओवर खेलोगे, बीस ओवर खेलोगे। अगर आप पहले पाँच ओवर में ऑल आउट हो जाओगे तो बचे चाहे सौ ओवर क्यों ना हो, आप नहीं खेल पाओगे। आपके पास कितना भी टैलेंट क्यों ना हो, आप गेम नहीं स्टार्ट कर पाओगे। That is trading. यहाँ भी होता है, अगर आपके पास कैपिटल नहीं है तो आप trading कहाँ से सीखोगे। तो कैपिटल प्रिजर्व करना ज़रूरी है। इसीलिए मैं एक ऐसे ऐप को लेकर आया हूँ जहाँ पे अगर आप इसको सीखते हो ना, उस पर ट्रेड करते हो ना, तो आप बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो मतलब माइंडसेट आप बना चुके हो कि आपको trading सीखना है। सेकंड स्टेप, तुरंत जाइए, इस पर रजिस्टर करिए, देन इस वीडियो को आप फर्दर स्टार्ट करिएगा। पहले तो आप पहले फ़ोन से रजिस्टर करके आइए, after that start this video. इससे क्या होगा ना, मोटिवेशन आएगा कि कहीं ना कहीं मैंने दो स्टेप्स कंप्लीट कर लिए। तीसरे स्टेप पे आते हैं। अब तीसरा स्टेप्स क्या होता है ना कि देखिए मैं बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं कि सर स्टॉक तो इतने सारे हैं, मैं अगर स्टॉक की बात करूं तो सर ये स्टॉक है, अदानी है, रिलायंस है, विप्रो है, सिप्ला है, इंडिको है, महिंद्रा एंड महिंद्रा है, जो बोलिए वो हैवेल्स है, पता नहीं कितने स्टॉक्स हैं, मैं किस में ट्रेड करूँ सर, मुझे समझ ही नहीं यार मैं trading करूँ तो किस में करूँ। मुझे कभी दिखता है हैवेल्स भाग रहा है तो मैं उसको बाई कर लेता हूँ, कभी दिखता है ये नीचे गिर रहा है, ये ऊपर जा रहा है, तो सर ये कन्फ्यूज़न होता है। तो इसका सिंपल सा सोल्यूशन है, मैं आप लोगों के लिए एक वॉच लिस्ट लेकर आया हूँ, आपके साइड में दिख रहा होगा, ये जो भी वॉच लिस्ट के नेम है ना, केवल आपको इन शेयर्स में ट्रेड करने और कैसे ट्रेड करना है ये मैं बताऊँगा, ठीक है। तो बी पेशेंस, पेशेंस रखिए, मैं बताने वाला हूँ हर एक स्टेप आपको। इस पॉइंट्स में ये है कि आपको केवल इन जो आपको दिया गया यहाँ पे इन्हीं उसको फॉलो करना है। शेयर्स में ट्रेड लेना है, जो भी मैं बताऊंगा उस पर ट्रेड लेना। Okay, that's very very important. आप इस जो पॉइंट है इसको बोलेंगे वॉच लिस्ट बिल्डिंग, मतलब हम लोग वॉच लिस्ट बना रहे हैं। तीसरा स्टेप भी बना चुके हैं, मैं वॉच लिस्ट दिया हूँ, आप इसको तुरंत ऐप को बनाइए, आईडी पासवर्ड मिलते ही उसमें इन वॉच लिस्ट को आप ऐड कर लीजिएगा, यानी इन स्टॉक्स को ऐड कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स अब फोर्थ पॉइंट पे चलते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इस पॉइंट का जो टॉपिक है या नाम है, मैं बोलूँगा इसको बोलते हैं हम लोग मनी। सिंपल है मनी। अब मनी सर ये कुछ समझ नहीं आया, मनी मतलब आपको अब डीमेट अकाउंट आपने बना लिया, उसमें वॉच लिस्ट भी ऐड कर ली, अब आपको ट्रेड करना है तो सिंपल आपको पैसे ऐड करने पड़ेंगे, ठीक है। तो देखिए अगर आप बिगिनर हैं, एकदम मार्केट में न्यू हैं, तो बिल्कुल भी रियल मनी ऐड नहीं करना है, अकाउंट में ब्लास्ट आ जाएगा, बूम। जानते हो कैसे ब्लास्ट होता है ना, जीरो कैपिटल हो जाएगी। माइंडसेट है, अभी आप बिगिनर हो, साइकोलॉजी नहीं है, तो बड़े बड़े लॉस खा सकते हो। बिकॉज मुझे बहुत लोग फ़ोन करते हैं कि सर मेरा एक हज़ार का लॉस हुआ एंड मैं उसको रिकवर करने के चक्कर में दस हज़ार का लॉस कर लिया। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको स्टार्टिंग में रियल मनी से ट्रेड नहीं करना है। वर्चुअल मनी से ट्रेड कर सकते हो। नियो स्टॉक नाम का एक ऐप आता है, आ, सिंपल जाइए उस पर रजिस्टर कर लीजिए। और भी ऐप आते हैं, आप उनके पे जाके ट्रेड कर सकते हो, लेकिन मैं न्यू स्टॉक प्रीफर करूँगा क्योंकि ये थोड़ा सिंपल होता है एंड रियल मनी की तरह लगता है। उसमें आप मिनिमम फिफ्टी थाउजेंड ऐड करिएगा, ट्वेंटी टू फिफ्टी थाउजेंड, उससे ज़्यादा नहीं। और उसके बाद आप लोग लिखिएगा, नोट करिएगा कि अच्छा मैंने एक तारीख को एस बी आई को बाई किया है, यहाँ इस प्राइस पे बाई किया, यहाँ मुझे आ, सेल किया मैंने, इस प्राइस को यहाँ पे बाई किया, यहाँ पे सेल किया। कम से कम ये जो प्रोसेस है ना, इसको एक महीने फॉलो करना है, मिनिमम एक महीने। अब क्या होता है ना, मैं क्यों बोल रहा हूँ कि वर्चुअल मनी करिए, देखिए आप जैसे बैक टेस्ट करोगे, बैक टेस्ट क्या होता है, मैंने एक strategy बता दी जो कि मैं बताने वाला हूँ, एक strategy बता दी। अब आप उसको पीछे जाके देख रहे हो, चार्ट में पीछे गए, मान लीजिए आज डेट है ट्वेंटी सिक्स चाहे ट्वेंटी सेवन जो भी डेट है, आप उसमें पीछे गए, ठीक है। तो मान लीजिए ये नवंबर मंथ है, अब आप अक्टूबर मंथ में गए, आपने हैवेल्स का चार्ट ओपन किया, मैंने जो strategy बनाई वो देखा कि अच्छा यहाँ पे strategy बना है, ये प्रॉफिट भी दे रहा है, तो आपने देखा हाँ ये प्रॉफिट तो दे रहा है। अब वहाँ पर देखना है, रियल टाइम में देखना बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। अब कैसे, ये देखिए रियल टाइम में क्या होता है ना, आप जब भी ट्रेड लेते हो, ठीक है, तो जो कैंडल बनती है वो पाँच मिनट बाद डिसाइड होती है। अगर आप फाइव मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ करते हो, जो कि बेस्ट होता है इंट्राडे के लिए, तो अगर आप फाइव मिनट यूज़ कर रहे हो ना, तो फाइव मिनट ख़त्म होने के बाद ही पता चलेगा कि वो कैंडल ग्रीन बनेगी या रेड बनेगी। उसके बीच में ना वो दोनों तरह की कैंडल बनेगी, कभी ग्रीन बनेगी कभी रेड बनेगी, तो वहाँ इमोशंस आता है। देखिए आपने जैसे मानिए दो हज़ार पे बाई किया, एक कैंडल बनी, वो ना दो हज़ार उन्नीस सौ नब्बे तक आ गई। अब आपको डर लग रहा है अरे यार ये तो उन्नीस सौ नब्बे आ गई, लेकिन पाँच मिनट जैसे ही ख़त्म हो रहा है, मानिए दो सेकंड बाकी है, वो अचानक से ऊपर चली गई, दो हज़ार दस चली गई।
तो फिर लगा अरे यार ये तो प्रॉफिट हो गया। तो मानिए ये रियल रियल टाइम में क्या होता है ना, आपको दोनों एक बार समझना पड़ता है, लॉस भी एक्सेप्ट करना पड़ता है क्योंकि वहाँ डर लगता है कि अरे ये तो नीचे आ रहा है, अब क्या होगा, ऊपर भी जाएगा। लेकिन आप जैसे ही बैक टेस्ट में देखोगे लाइक अरे यार ये तो ऊपर ही गया है लगातार, टेंशन क्या है, ये तो बढ़िया प्रॉफिट देते हैं strategy. इसीलिए कह रहा हूँ रियल मनी में करना है और अकाउंट रियल अकाउंट से नहीं करना है, वर्चुअल मनी से करना है, वो बेस्ट रहेगा। ओके, तो ये फोर्थ पॉइंट भी हो गया। अब चलते हैं फिफ्थ पॉइंट पे। अब फ्रेंड्स देखिए फिफ्थ पॉइंट क्या होगा, रियल मनी। अब आपको रियल मनी ऐड करना होगा। आफ्टर वन टू टू मंथ्स आप रियल मनी ऐड करोगे। एंड अगर आप नॉर्मल Trading कर रहे हो, लाइक आप इंट्राडे कर रहे हो एंड तो आपको कम से कम मिनिमम दस हज़ार रुपये ऐड करने। एंड अगर आप स्विंग ट्रेड कर रहे हो तो आपको कम से कम पचास से सत्तर हज़ार रुपये ऐड करने। एंड अगर आप ऑप्शंस कर रहे हो तो उसकी बात अलग है, वो मैं क्लियर करूँगा। तो फिलहाल देखिए अब आपको आ रहा होगा सर ये इंट्राडे स्विंग ऑप्शंस ये क्या होता है। तो सिंपल सी बात है फ्रेंड्स, इंट्राडे होता है कि आपको उसी दिन किसी भी स्टॉक को बाई करना है एंड सेल करना है, यानी आपके पास नौ पंद्रह से तीन तीस तक का टाइम होता है कि आप स्टॉक को बाई करें एंड उसी दिन जो भी प्रॉफिट लॉस होगा उसको आप एक्सेप्ट करिए या उसको बुक करिए। आप अगले दिन उस ट्रेड को नहीं एग्जीक्यूट कर सकते हो, उसी दिन आपको बाई एंड सेल दोनों करना होगा। अब इंट्राडे में आपको फाइव एक्स का लेवरेज मिल, यानी आपके पास पाँच हज़ार है ना रियल मनी आपके डीमेट अकाउंट में, तो आप उसको एज ए बायर आप पच्चीस हज़ार मान के किसी भी स्टॉक को बाई करोगे। लाइक अदानी पाँच सौ रुपये का स्टॉक है या पच्चीस हज़ार का स्टॉक है, ठीक है, तो आप पाँच हज़ार से पच्चीस हज़ार का एक स्टॉक बाई कर सकते हो बिकॉज आपको फाइव एक्स का लेवरेज मिल रहा है। ओके, तो ये क्लियर हो गया। तो सिंपल सा फंडा है, मैं बताऊंगा मिनिमम तो इंट्राडे होता है तो उसी दिन बाई एंड सेल, तो इंट्राडे ये होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर मैं सेकंड पॉइंट्स की बात करूँ तो वो होता है स्विंग ट्रेड। अब स्विंग Trading क्या होता है, इसका मतलब ना आपने किसी भी एक स्टॉक को बाई किया, अब मिनिमम आप उसमें एक वीक, दस दिन, एक महीने तक उसको होल्ड करते हो, यानी एक दिन में आपको बाई सेल नहीं करना है। आपके पास एक लॉन्ग टर्म होता है, लॉन्ग टर्म मतलब एक महीने, बीस दिन, दस दिन आपने होल्ड किया, आपको अच्छा खासा रिटर्न मिला अकॉर्डिंग टू our trade, अच्छा रिटर्न मिल रहा है, आपने उस रिटर्न को बुक कर लिया, तो ये होता है स्विंग ट्रेड। अब आते हैं ऑप्शंस पे, ऑप्शंस एंड फ्यूचर। फ्यूचर लोग नहीं करते हैं बिकॉज उसमें कैपिटल बहुत ज़्यादा लगती है। एक लॉट यानी पच्चीस क्वांटिटी लेने के लिए बैंक निफ्टी में आपको कम से कम दो लाख रुपए तक की अमाउंट पे करना होगा। लेकिन मैं ऑप्शंस में बात करूं तो ऑप्शंस में आपको केवल फाइव टू टेन थाउजेंड में वही पच्चीस क्वांटिटी बाई कर सकते हैं। अब इसके डीप में भी हम लोग जाएंगे, लेकिन अभी नहीं जाएंगे बिकॉज जो बिगिनर्स हैं वो कंफ्यूज हो जाएंगे। तो अगर आपको इस टॉपिक पे चाहिए कि ऑप्शंस में कैसे अपनी करियर को बनाएं तो आप ज़रूर से लिखिएगा, मैं ऑप्शंस पे भी एक वीडियो ला दूंगा कि कैसे हमें ऑप्शंस से start करना चाहिए, किन चीज़ों को फॉलो करना चाहिए एंड किन चीज़ों पे फोकस होना चाहिए। तो तीन टाइप का Trading होता है, मैंने आपको क्लियर कर दिया। एंड एक सबसे बेसिक होता है इन्वेस्टमेंट, सभी लोगों को पता है, फंडामेंटल चेक करो, उसका प्रीवियस ट्रेंड देखो, मार्केट में जाइए, देखिए कौन सा स्टॉक कौन सी कंपनी सबसे ज़्यादा चल रही है, बाई कर लीजिए। दैट इज़ द इन्वेस्टमेंट. बहुत सिंपल सा फंडा इन्वेस्टमेंट का। ओके, तो फ्रेंड्स अब आते हैं वो रियल मनी पे। तो देखिए रियल मनी आपको पहले ही बता रहा था कि आपको मिनिमम टेन थाउजेंड तक ऐड करना है, फाइव टू टेन थाउजेंड, उससे ज़्यादा कोई भी ऐड नहीं करेगा।
स्टार्टिंग में फाइव टू टेन थाउजेंड, एक से दो क्वांटिटी लेनी है, जो मैं strategy बताया रहूँगा। जिस strategy पर आपने एक महीना वर्चुअल trading किए रहेंगे उसी strategy को आप रियल मार्केट में अप्लाई करेंगे। इससे क्या होगा ना, आपकी साइकोलॉजी डेवलप होगी and that is the most important thing in trading. Okay, अब आते हैं हम अपने सिक्स्थ पॉइंट पे। अब सिक्स पॉइंट ना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा टेक्निकल वर्ड है, रिस्क मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। लोग इसको वैल्यू नहीं देते, दैट्स वाई लोग बड़े लॉस करते हैं। अब रिस्क मैनेजमेंट में क्या होता है, आप रिस्क को मैनेज करते हो। लेट बी, अब देखिए स्टॉप लॉस क्या होता है मैं बताता हूँ। तो फ्रेंड्स स्टॉप लॉस ऑर्डर एक ऐसा ऑर्डर होता है ना, लाइक आपने 200 पे प्राइस पे किसी भी स्टॉक को बाई किया हंड्रेड क्वांटिटी, ठीक है, आपने डिफाइन किया कि मेरे इस ट्रेड में केवल 500 का लॉस होगा, इससे ज़्यादा लॉस मैं नहीं लूँगा। तो आप पाँच रुपये नीचे जाएंगे, 195 पे आपने स्टॉप लॉस लगा दिया, क्योंकि 100 क्वांटिटी है, एक रुपये पे सौ रुपये लॉस होगा, तो आपने 195 पे स्टॉप लॉस लगा दिया। जैसे ही मार्केट 195 या 195 के नीचे जाएगा, ठीक है, तो आपका अपने आप वो जो 100 क्वांटिटी है वो सेल हो जाएगा, यानी पाँच सौ रुपये का जो लॉस है वो बुक हो जाएगा। इसे बोलते हैं हम stop loss order and that is very very important, because अगर आप स्टॉप लॉस नहीं लगाओ ना तो अचानक से मार्केट गिरता है एंड आप जहाँ पाँच सौ का सोच रहे थे वहाँ पे आपके आठ आठ सौ, नौ नौ सौ, हज़ार तक के लॉस हो जाते हैं। तो ये गलती नहीं करनी है। अब रिस्क मैनेजमेंट में एक और पॉइंट आता है कि हमें ट्रेड लेने से पहले ही पता होना चाहिए कि अगर हमारा स्टॉप लॉस हिट होगा, यानी वो ऑर्डर निकलेगा, तो हमें कितने का लॉस होना चाहिए। That is very very important. अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है ये बताता हूँ। देखिए, आपने सोचा कि आज मैं 500 का रिस्क लूँगा, आपने ट्रेड लिया, स्टॉप लॉस आपने लगाया ही नहीं, ठीक है, उसमें आपने 500 की जगह 2000 का लॉस कर दिया। अब पूरे दिन ना आप परेशान रहते हैं कि यार गलती हो गई, trading तो गैम्बलिंग है, मैं यार ऐसे लॉस होंगे तो कैसा चलेगा, मेरी तो करियर ही नहीं बन पाएगी, क्या स्कोप भी है, क्या मैं इसमें अच्छा कर भी पाऊँगा। अब ये इतने निगेटिव थॉट्स आएंगे ना कि कहीं ना कहीं आपकी साइकोलॉजी ख़राब हो जाएगी, ठीक है, कहीं ना कहीं आपका माइंडसेट वीक हो जाएगा। तो ये सब गलतियाँ नहीं करनी है, स्टॉप लॉस के साथ trading करना है, दैट इज़ रिस्क मैनेजमेंट. अब देखिए छठा पॉइंट जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, साइकोलॉजी। अब साइकोलॉजी क्या होनी चाहिए, विनर साइकोलॉजी होनी चाहिए। विनर साइकोलॉजी सर मतलब मेरा प्रॉफिट ही होगा, मैं ट्रेड लूँगा मुझे प्रॉफिट ही मिलेगा, नहीं, this is not a winner psychology. Winner psychology क्या होती है कि मुझे अगर लॉस हो गया इस ट्रेड में ना तो मैं एक्सेप्ट करूँगा, मैंने पहले ही डिसाइड किया मैं 500 का लॉस लूँगा, अगर होता है तो मैं एक्सेप्ट करूँगा। This is a part of game, loss is a part of game, आपको सीखना पड़ेगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मैंने बताया ये स्किल है, आप स्किल सीखते हो, ठीक है, आपको गिटार बजाना सीखना है तो सिंपल सा फंडा है, आपको गिटार लेना पड़ेगा, उसको मेंटेन करवाते रहना पड़ेगा, तो उसमें जो खर्च लगते हैं वो आपके नॉर्मल लॉसेज है, जो नॉर्मल लॉसेज होते हैं जो आपको एक्सेप्ट करना है trading में। लाइक आपने कोई बिजनेस ओपन किया, मैंने कहा कि भाई मेरी कंपनी का जो टर्नओवर है ना वो वन सी आर का है, यानी एक करोड़ मेरी कंपनी का टर्नओवर है। दैट्स नॉट मीन कि मैं एक हज़ार करोड़ चाहे एक करोड़ कमा रहा हूँ साल का, नहीं, that's not mean. That's mean कि मैं ओवरऑल इतना कमा रहा हूँ, मेरे अभी एक्सपेंसेस उसमें से रिड्यूस होंगे, देन मेरी एक्चुअल प्रॉफिट आएगी। लाइक मैंने एक सी आर का मेरा टर्नओवर है, उसमें से सत्तर लाख मैंने माइनस कर दिया एक्सपेंसेस पे, तीस लाख का एक्चुअल प्रॉफिट मुझे हुआ, एंड दैट इज़ trading. अगर आपने एक दस हज़ार रुपये कमाए और आपने तीस, ती, मानिए तीन या चार हज़ार रुपये लॉसेस किए, तो उसको रिड्यूस कीजिए, क्योंकि वो एक्सपेंसेस है, उसको आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। कैसे? अगर आप ऐसा तो कहोगे नहीं, कह रहे नहीं मैं आ, मैं इसमें ना सामान नहीं मंगाऊंगा। जैसे मानिए आपका कोई बिजनेस है, आप ऑफिस में बैठे हो, आप कह रहे हो कि अरे नहीं यार मैं बिजली बिल नहीं भरूंगा, हटाओ इलेक्ट्रिसिटी बिल मैं भरने वाला ही नहीं हूँ, तो क्या होगा ना इलेक्ट्रिसिटी चली जाएगी। आप कहोगे नहीं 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 इलेक्ट्रिसिटी हटाओ मैं माइक नहीं खरीदूंगा, तो और क्या होगा ना इलेक्ट्रिसिटी बिल चली जाएगी। आप कहोगे ना कि मैं अपने ऑफिस को मेंटेन नहीं कराऊंगा, उससे क्या होगा ना आपकी ऑफिस बेकार दिखेगी, अच्छा नहीं दिखेगा, ठीक है। तो ये सब एक्सपेंसेस हैं। तो वहाँ पर जब आप एक्सपेंसेस लेने के लिए रेडी हो तो यहाँ भी रेडी रहिए कि अगर दस ट्रेड लेता हूँ, दो ट्रेड एस एल भी होता है, लॉस भी होता है, तो मेरे एक्सपेंस है, वो नॉर्मल बात है, वो हर बिजनेस में होता है, तो वो मुझे एक्सेप्ट करना होगा। ये होता है विनर थॉट। लूज़र थॉट क्या होता है कि मैं जो ट्रेड लूँगा मुझे प्रॉफिट ही चाहिए, जिस दिन लॉस होगा उस दिन परेशान होंगे। This is not good, okay. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको कहीं नोट डाउन करिए, इस वीडियो को बार बार बैक करिए, इसको कम से कम तीन से चार बार सुनिए, क्योंकि सुनने से कहीं ना कहीं सबकॉन्शियस माइंड में ये बात बैठ जाएगी, and this is very very important. तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने कहीं ना कहीं एक ओवरव्यू दे दिया कि कैसे आप trading को start करोगे, आपके क्या क्या स्टेप्स होंगे। तो फर्स्ट स्टेप हमने क्लियर कर लिया, माइंडसेट बना लिया। सेकेंड स्टेप, आप मुझे उम्मीद है कि अभी तक आपने रजिस्टर कर लिया हो, लेकिन अभी तक नहीं किया तो तुरंत रजिस्टर कर लीजिए डीमेट अकाउंट के लिए, एक्सप्रेसो के लिंक डिस्क्रिप्शन में। अब थर्ड पॉइंट्स भी हमने क्लियर कर लिया कि कैसे हमें वॉच लिस्ट बनानी है, तो वॉच लिस्ट मैंने आपको दे दिया है, इसको सिंपली आप अपने डीमेट अकाउंट में ऐड कर लीजिए। फोर्थ पॉइंट क्या था कि हमें वर्चुअल trading करनी है, इसके लिए हमें नियो स्टॉक यूज़ करिए। मैं एक strategy आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा लिंक उसकी, उसके थ्रू आप उस strategy को वॉच करिए एंड उसी को एक महीने वर्चुअल trading करिए, ठीक है। चौथा पॉइंट भी हो गया। पांचवा पॉइंट जो था कि हमें फंडिंग करना है। फंडिंग अगर आप इंट्राडे करना चाह रहे हो तो पाँच से दस हज़ार इज़ इनफ, स्टार्टिंग में इनफ है, आप उतना करके एक trading को start कर सकते हैं। छठा पॉइंट क्या था, रिस्क मैनेजमेंट। मैंने बहुत ही अच्छे से समझा है, आप वीडियो को अच्छे से देखिए, दो तीन बार देखिए, ना समझ में आए व्हाट्सएप नंबर है, मुझे फ़ोन करिए, कोई भी प्रॉब्लम है फ़ोन करके पूछ सकते। उसके बाद अगले पॉइंट की बात करूँ तो साइकोलॉजी, मैंने साइकोलॉजी भी बता दिया कि क्या आपकी थॉट होना चाहिए, क्या आपका प्रोसेस होना चाहिए, आप किस चीज़ों को कैसे देखते हो, दिस इज़ योर साइकोलॉजी. मैं किसी चीज़ को कितना पॉजिटिव देखता हूँ, ये मेरी साइकोलॉजी है। आधे गिलास खाली है ये मत देखिए, आधे गिलास भरी है ये देखिए, दिस इज़ साइकोलॉजी. मैं अगर यहाँ बैठा हूँ, आप कहीं ऑफिस में जाते हो, आपने अगर मानिए आपकी पैंट में कुछ धूल लग गया तो दिस इज़ नॉट कि आप पैंट देखोगे यार मेरा पैंट गंदा है, और ये लोग यही करते हैं। वो ऑफिस के लिए लेट हो रहे हैं, चाहे उनकी पैंट गंदी है तो वही कहेंगे अरे मेरी पैंट गंदी है, पैंट आप भाई ये देखो ना मेरी शर्ट एकदम सही है, मेरी टाई एकदम मेंटेन है, मैंने कपड़े प्रेस किए हैं, मैं स्मार्ट लग रहा हूँ, मैंने अपने हेयर सही किए हैं, मैंने वॉच पहना है, उन पर फोकस करिए। Don't focus on negative things, okay, this is very very important. And friends, अगला सीरीज़ भी लाऊंगा कि किस strategy को फॉलो कीजिए, uh, किस तरह के से आप सोच सकते हैं मार्केट में, क्या सेंटिमेंट होना चाहिए, हम कैसे प्रोफेशनल ट्रेडर बनेंगे, तो पूरी सीरीज़ है। तो सिंपली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। एंड बिकॉज हमारा जो एम है वो कम से कम टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स का है, तो आप लोग ही कराने वाले हो अचीव इसको, तो जल्दी जल्दी वीडियो को शेयर करिए। एंड आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। तो एक बार मुझे कमेंट बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, इससे कहीं ना कहीं मुझे भी अच्छा लगता है कि मेरी वीडियो कहीं ना कहीं आपको अच्छी लग रही है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको इससे बहुत ही अच्छा रिव्यू मिला होगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए okay bye, thanks for watching this video and God bless you.